हाईवी के किनारी गाड़ी पार्क करने से पहले साउध धान पकड़ी गए तो हो सकती है निला में जी हाँ आपको बता दी कि नए मोटर वीकल एक्ट के लागू होने के बाद जहां ट्रैफिक नियमों के उलंगन पर लोगों पर भारी भरकम जुर्माना लग रहा था तो वही अब हाईवे के किनारे वाहनों को पार्क करना भी महगा पड़ेगा हाईवे के किनारे अगर कोई वाहन नेमों के खिलाब खड़ा मिलता है तो ना केवल जुर्माना लगाया जाएगा बलकि उसे जब्त करके निलाम किया जा सकता है केंद्री सडक परिवहन मंतराले ने भारती राश्री राज मार्ग प्रादी करण को इसके निर्देश भी दे दिये हैं भारती राश्री राज मार्ग प्रादी करण अब जुर्माना लगाने से लेकर वाहनों को निलाम करने तक का काम कर सकता है बतादे कि वाहनों को निलाम तभी किया जाएगा जब जुर्माने की रकम एक हाफते की भीतर नहीं भरी जाएगी बतादे कि वर्तमान निमों के मुताबिक NHAI के पास हाईवे के किनारे या सर्विस लेन में खड़े वाहनों के खलाब कारवाई करने का अधिकार नहीं था अभी तक वो सिर्फ वाहनों को वहां से हटा सकता था नई नोटिफिकेशन के मुताबिक अब NHAI के पास कारवाई करने की अथोर्टी होगी हाईवे के किनारे जहां भी धाबे, होटल और पेट्रोल पंप हैं वहां अवेद रूप से वाहन पार्क करने की समस्या सबसे अधिक है नै नियमों के बार निश्य रूप से इन पर लगाम लगेगी NHAI को अप ट्राफिक डाइवर्ट करने के लिए भी ट्राफिक पुलिस से अनुमति नहीं लेनी पड़ेगी